This news is presented by Vaibhav enterprises Bakredi market Mehre. सभी तरह की टाइल्स, मार्बल, सैनिटरी वेयर व पानी की टंकियां बाजार से कम दामों में खरीदें।
Jeevan Utsah News पर आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं रमेश शर्मा आज आपको लेकर चल रहा हूं हिमाचल प्रदेश के गांवों की एक बड़ी समस्या, जिसको लेकर हम लगातार बात करते हैं। और ये एक ऐसी समस्या है जो मैं ये मानता हूं कि मैं पिछले लंबे एक डेढ़ साल से इस मामले को देख रहा हूं कि इस तरह की समस्या हर एक गांव में खड़ी है। और बड़ी अचरज की बात है कि इस तरह की समस्याएं जब हैं तो इनका जो समाधान है वो बड़ा ही दूर दिखता है। लोग चक्कर काटते रहते हैं और इस तरह की समस्याओं में लोग ऐसे उलझे हुए हैं कि छोटे छोटे मुकदमे ऐसे कोर्ट्स में चले गए हुए हैं कि लोग परेशान हैं, पूरी ज़िंदगी उनकी निकल जाती है उनमें। लेकिन जहाँ तक मैं इस मामले को आपके बीच में लेकर आना चाहता हूँ, ये जागरूकता का एक बड़ा विषय है। हमारी सरकारों को, एडमिनिस्ट्रेशन को, पुलिस को, सबको मैं आज इस मामले के माध्यम से जागरूक करना चाहता हूं कि इस तरह की समस्याओं से जो सामाजिक सौहार्द है, जो गांव का आपस का प्यार है, वो तो ख़त्म होता ही होता है, उसके साथ साथ में जो एक नेगेटिव मैसेज जाता है वो वाकई में ही हमारे आने वाली पीढ़ियों के लिए एक गलत दिशा की तरफ ले जाने का कारण बनेगा। मैं वैसे भी Jeevan Utsah News के माध्यम से कुछ ऐसे मुद्दों पे बात करना चाहता हूं जिन मुद्दों से समाज में एक जागरूकता आए या समाज के अंदर एक सौहार्द आए। लेकिन मजबूरन हमें ऐसी खबरों को भी सामने लाना पड़ता है जो सामाजिक सौहार्द को तो बिगाड़ती बिगाड़ती हैं, उसके साथ साथ में आपस का जो प्यार है, गांव की जो पुरानी प्रथा है, वो भी खत्म होती हुई जा रही है। आज मैं आपको लेकर चलता हूं जिला हमीरपुर की एक पंचायत ऊहल की, जो ननोट गांव में एक ऐसा मुद्दा, जिस मुद्दे में एक रास्ते को लेकर पूरा गांव एक तरफ हो गया और एक परिवार को एक तरफ कर दिया गया। ये परिवार पाँच छः साल पहले यहाँ पर आया था, जब इनका ये मकान होगा तो पुराने जो रास्ते थे, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ कि ये एक रास्ता मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ये रास्ता गांव के लिए आ रहा है। अब इस रास्ते को बदल पाना कोई संभव बात नहीं है, क्योंकि लोगों ने अपनी दीवारें बिल्कुल बना के रखी हुई है और ये रास्ता पूरा इधर घर है तो ये रास्ता बन रहा है, चल रहा है, सदियों से चलता हुआ आ रहा है। ये रास्ता जो आगे आ रहा है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, मेरे सहयोगी दिखाएंगे ये रास्ता चलते हुए। यहाँ पर ये क्योंकि मलकियत के रास्ते हैं, ये कोई सरकारी कागज़ों में रास्ते नहीं हैं, ये मलकियत का रास्ता है। ये इनका घर है, ये मिस्टर प्रदीप जी हैं जो कि सी I S F में कार्यरत हैं, ड्यूटीज़ हिमाचल प्रदेश में उनकी चंबा में। तो इनका परिवार यहाँ पर रहता है। तो ये जो रास्ता था ये पुराने रास्तों में ये गिना जाता होगा। इनका ये मकान है पुराना और इस मकान के बीच में से ये रास्ता जाता होगा और यहाँ पर इनका एक जगह है तो इस जगह पे भी इन्होंने अपनी कोई बिल्डिंग, अपना कोई दुकान छोटी सी बना के रखी हुई है। ये रास्ता जो यहाँ से जा रहा है, मेरे सहयोगी जो आपको दिखा रहे हैं, ये रास्ता यहाँ से जाता हुआ यहाँ पर गांव के ऊपर घर हैं, उनको जाता है यहाँ से, यहाँ से चढ़ते हुए फिर मेरे सहयोगी जहाँ दिखा रहे हैं ऊपर रास्ता चला जाता है। जो ये दीवार आप देख रहे हैं, मकान देख रहे हैं, इसके साथ में, और ऐसे रास्ता आगे चला जाता था। पहले ये रास्ता चलता था तो कोई दिक्कत नहीं थी क्योंकि यहाँ पर ये लोग रहते नहीं थे, लेकिन अब क्योंकि ये इधर भी इनकी बिल्डिंग थी तो इन्होंने इसको ऐसे प्लान किया कि ये इस रास्ते की बजाय जो ये चार पाँच छः फुट रास्ता है, अगर इसको देखें तो ये तीन फीट का रास्ता वहाँ से लगभग वहाँ पर है और इधर इनका मकान है। और क्योंकि किसी के घर के बीच में से रास्ता जा रहा है तो इन्होंने ये प्लान किया कि भाई इस रास्ते की बजाय इनको यहाँ से जो ये रास्ता जा रहा है, ये मैं आपको ग्राउंड पे दिखा रहा हूँ। मैं सभी अधिकारियों को, प्रशासन को भी ये जगह प्रॉपरली दिखाना चाहता हूँ कि इस मुद्दे की वजह से इनमें गांव में झगड़ा हो रहा है। पिछले डेढ़ साल पहले भी यहाँ पर मारपीट हुई, मुकदमे दर्ज हुए और उसमें अभी तक कोरोना महामारी चल पड़ी तो फिर कोर्ट में क्या पेशी गई, चलान पेश हुए नहीं हुए, बाद की बात है। ट्रेस पास का यहाँ पर पहले एक मुकदमा लगा हुआ है। और रात को भी एक ऐसी घटना है यहाँ पर हुई जब यहाँ पर इन्होंने इस रास्ते को, पहले मैं ये दिखा रहा हूँ कि इन्होंने ये रास्ता यहाँ से बंद कर दिया था। अगर इस रास्ते को मैं यहाँ पर दिखाऊं तो ये बंद करना जायज़ नहीं था, मैं मान के चलता हूँ, क्योंकि आगे आगे की सिचुएशन की पहले मैं आपको यहाँ की सिचुएशन दिखा रहा हूँ कि इन्होंने इस रास्ते को यहाँ से बंद कर दिया कि भाई यहाँ से हमारे घर की निजता का हनन भी होता है और हम आपको यहाँ पर इसको बंद कर देंगे। लेकिन इन्होंने बंद करने से पहले यहाँ पर इस रास्ते को मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ से जो रास्ता आ रहा है इस रास्ते को यहाँ पर लगभग करीब छः से सात फीट का रास्ता बनाकर, ये छः से सात फीट का डंगा लगाकर यहाँ पर पूरा और छः से सात फीट का पूरा रास्ता जो है वो यहाँ से देते हुए, मेरे सहयोगी दिखा रहे हैं, यहाँ से देते हुए दो रास्ते दे दिए, एक रास्ता वहाँ से बना के दे दिया और एक रास्ता यहाँ से बना के दे दिया। अब यहाँ पर लोगों की ये थोड़ी सी आपत्ति है कि हम इस रास्ते के बजाय वहीं से रास्ता लेंगे जहाँ से वो रास्ता जा रहा है अंदर। यानी क्या हुआ कि ये रास्ता जो उधर से जाता था वहाँ से इन्होंने बंद करने की बजाय बंद कर दिया और ये बाहर से रास्ता, खुला रास्ता बना के छः फीट के करीब रास्ता दे दिया। और इस रास्ते को भी इन्होंने ये कहा कि हम इसको पंचायत के नाम पे, सरकार के नाम पे करके दे देंगे कि कभी भी हम इस पे क्लेम नहीं करेंगे। इस ग्रिल से भी बाहर इनकी करीब दो फीट की जगह है, अगर ये चाहें तो और भी इधर रास्ता बढ़ा सकते हैं। हालांकि गांव का रास्ता छः फीट रास्ता बहुत बड़ी बात होती है। हाँ, ये हो सकता है कि उनको थोड़ा सीढ़ियों से आपत्ति हो कि यहाँ ज़्यादा सीढ़ियाँ हैं तो यहाँ पर उसका कोई ना कोई अल्टरनेट बनाया जा सकता है कि सीढ़ियाँ जो हैं वो यहाँ तक लाई जा सकती हैं या इस सीढ़ियों को थोड़ा और सेटअप किया जाता है। ये इनका कहना है कि आप गाँव वाले चाहें तो, पंचायत चाहे तो किसी भी तरीके से इस रास्ते का इस्तेमाल करके बढ़िया बना के इसको यूटिलाइज कर सकती है। और ये जो गाँव के लिए रास्ता जा रहा है यहाँ के लिए ये ये यहाँ पर जा सकता है। मेरे सहयोगी इधर से ही दिखाएंगे, ये जो जा रहा है रास्ता यहाँ, और ऐसे ही इधर जा रहा है, तो इनको इस रास्ते में कोई आपत्ति नहीं है देने में।
लेकिन गांव के लोगों का ये कहना है कि हम इस रास्ते को नहीं लेंगे, हम बीच में से ही रास्ता लेंगे। बस इसी डिस्प्यूट को लेकर यहाँ पर झगड़ा, मारपीट, इस तरह की चीज़ें रोज़ आ रही हैं। इनके पास कैमराज भी लगे हुए हैं, सीसीटीवी फुटेज भी हम आपको कुछ मुहैया कराएंगे, दिखाएंगे कि इस तरह की जो यहाँ पर रात को तांडव हुआ कि इस रास्ते को तोड़ दिया, जो रास्ता वो इन्होंने बनाया हुआ था यहाँ पर जो बंद किया हुआ था उसको भी तोड़ दिया। ये इनके टी आयरन्स वगैरह नीचे पड़े हुए हैं, देखिए यहाँ पर डाले हुए हैं। ये गांव के लोगों ने मिलकर इकट्ठे होकर यहाँ पर तोड़ दिया। मेरी बात यहाँ पर बाढ़ पंच जो हैं, जो शशि पाल बाढ़ पंच जो इनके घर के व्यक्ति हैं, घर में ही इनके साथ इनका घर है, उनका भी इसमें ये कहना है कि गांव के लोगों का ये मानना है कि हमें तो यही रास्ता चाहिए, हम इधर से नहीं जाएंगे। तो क्या ये जो भावना है या इस तरह की जो लड़ाई सिर्फ इस रास्ते के लिए हो रही है, क्या ये जायज़ है? ये समझना बहुत ज़रूरी है। आज मेरी बात हुई एसएचओ टौणी देवी मिस्टर ज्ञानचंद जी से, उन्होंने भी यही बात बताई कि जिन लोगों ने ये काम किया है, रात को इस तरह की यहाँ लड़ाई झगड़ा किए हैं, उनमें अलग अलग धाराओं में मुकदमा उनमें दर्ज हो गया है। मुकदमा दर्ज होने के बाद में आज उनको उन्होंने यहाँ के जो सब डिविजनल मजिस्ट्रेट हैं उनके पास भी इस मामले को आज भेजा है और आज दोपहर को ढाई बजे करीब उनकी पेशी भी है। कुल मिला के मेरा ये मानना है यहाँ पर कि ये जो रास्तों की समस्या चल रही है गांव में, इस रास्ते का क्या समाधान हो सकता है और आखिर अगर ये रास्ता इधर से जाने की बजाय इधर दे दिया जाए तो क्यों आपत्ति हो रही है, आखिर क्यों लड़ाई हो रही है, इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि बुज़ुर्ग भी यहाँ पर यहाँ पर आ, लोग जाते हैं, अगर इधर से जाने की बजाय अगर कोई आदमी इधर से भी जाता है तो मुझे कोई आपत्ति ऐसी मेरे व्यक्तिगत रूप से नहीं दिख रही है। हाँ, हो सकता है कि पब्लिक इसमें क्या कहती है या अधिकारियों का इसमें क्या पक्ष है, लेकिन जहाँ तक रास्ते की बात है, यहाँ पर या तो इन्होंने रास्ता रोका होता तो गाँव के लोगों को आपत्ति होती। भाई अब रास्ता इधर की बजाय अगर किसी के घर के बीच में जा रहा हो, अगर उसको बाहर से कर दिया जाए तो कोई ऐसी आपत्ति नहीं है। और रही बात सीढ़ियाँ चढ़ने की, तो ये तो पहाड़ी एरिया वैसे ही है, जो गांव आप देख रहे हैं पूरा बसा ही है, ऊंची ऊंची जगहों पे है, तो यहाँ तो रास्ते ऐसे ही मिलते हैं। यहाँ तो खेत में भी आदमी जाता है तो उसको पहाड़ी पे चढ़ के ही जाना पड़ता है।
और यदि जेन्युइनली देखा जाए तो गांव के बीच में ऐसे ही रास्ते होते हैं। यदि मैं इस घर को आपके बीच में दिखाता हूं तो देखिए इस घर का भी अपना पर्सनल रास्ता है, लेकिन इसी तरह से जीना चढ़ता हुए यहाँ पर आ रहे हैं। तो केवल इस बात को कहना कि हम सीढ़ियों से नहीं चढ़ेंगे, हमें प्लेन का ही रास्ता चाहिए, ये जिस तरह से पहाड़ियों के ऊपर गांव बसे हैं उनके लिए संभव नहीं है। तो ऐसे में इस गांव का जो इशू है कि हमें उसी रास्ते से चढ़ना है जिस रास्ते पे हमें थोड़ा सा प्लेन मिलेगा, सीढ़ियाँ नहीं होनी चाहिए, ये संभव नहीं है। क्योंकि जैसे कि मैं आपके बीच में ये घर दिखा रहा हूँ, ये इसी गांव का घर है।
तो Jeevan Utsah News के माध्यम से मैं इस ग्राउंड रिपोर्ट को आपके बीच में रखना चाहता हूं और मैं पहले इनके परिवार से बात कराना चाहता हूं। इनका परिवार इसको लेकर क्या कहता है, इनको क्या क्या समस्या है और ये क्या इस रास्ते को लेकर कहना चाहेंगे, वो हम आपके बीच में लेकर आते हैं। पहले चलिए उनकी बात कराते हैं, फिर अगली बात पे हम चलते हैं।
तो हम आपकी बात कराते हैं यहाँ पर जो इस घर के मालिक हैं जिनका ये रास्ते का डिस्प्यूट चल रहा है, शीला जी इनका नाम है। शीला जी, जैसे कि आपने रात को भी हमें कॉल किया कि इस तरह से यहाँ पर कोई झगड़ा वगैरह हुआ, पुलिस भी आई यहाँ पर, पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज कर लिया। असल में ये इशू है क्या, आपको क्या लगता है किस तरह का इशू ये बन रहा है?
सर जीत है ये वार्ड पंच शशिपाल जो मेरे देवर हैं, वो कहता है कि मैं गांव में आपको रहने ही नहीं दूंगा। उन्होंने हमारे ऊपर अटैक किया, वो मतलब केस चला ऑलरेडी, लेकिन कोरोना की वजह से डिले है। रात को फिर ही इशू किया पूरा, मतलब जो उसके दोस्त थे, यानी मतलब दारू पी के जो भी किया, हंगामा किया, मेरी सास को गिराया, मुझे गिराया, मेरे बेटे को काटने आए, दराट लेके, कुहाड़ी, हथौड़े, आप दे सकते हैं मौके पे क्या क्या हुआ है। फिर वो पूरे गांव से हमारा बहिष्कार है सर। हमारी छोटी सी दुकान है, वहाँ किसी को आने नहीं दिया जाता है। ऊपर से उसकी मिसेज देखती रहती है कि कौन जा रहा है, कौन आ रहा है। तो सर हम तो, हमें तो न्याय चाहिए, प्राइवेसी चाहिए। मेरे बच्चों को खतरा है, मुझे खतरा है, मेरी सास को खतरा है, हमें मारा जाता है सर, दस बार मारा गया इसी आंगन में। तो मुझे भी जीने का हक है सर समाज में। तो मैं चाहती हूँ मुझे न्याय मिले और मुझे प्राइवेसी आज ही मिलनी चाहिए।
अच्छा, नहीं, जो ये रास्ते को लेकर इशू वैसे बात चल रही है कि यहाँ की बजाय आप बाहर से रास्ता दे रहे हैं, तो इसको लेकर इनको क्या आपत्ति है?
सर ये कि जीत है सर, घर का मेंबर है, जीत है कि नहीं बनने दूंगा। पूरा गांव मेरी मुट्ठी में, समाज मेरी मुट्ठी में, पुलिस मेरी मुट्ठी में। मैं फ़ोन करती हूँ ना प्रधान जी आते हैं, ना प्रधान जी आता है, ना कोई गांव का बंदा आता है सर हमारे पास। आप बताइए क्यों नहीं आते हैं वो? ये वार्ड पंच है, ये अभी भी सामने नहीं है, जबकि छुपा होगा अंदर। मैं वो देखा है मैंने इसको अंदर, लेकिन वो आएगा नहीं सामने, क्योंकि उसकी असलियत जो सामने आ जाएगी। और सर मेरी क्या गलती पूरे समाज के सामने मुझे बताई जाए, तब मुझे पनिश किया जाए। गांव से बार बार मुझे अलग किया जा रहा है सर। मेरे बच्चों को बोल मारने की धमकी दी जाती, यहाँ दारू पी के उल्टियाँ मारी जाती हैं, लातें मारी जाती है, यहाँ मेरे को खींच के यहाँ मारा जाता है। मेरे हस्बैंड को मारा गया, उसकी वीडियो मैंने आपको ऑलरेडी दे दी।
ये जो रास्ते की बात आप कर रहे हैं, जो कि अभी आपकी मलकियत में ही है, बाहर से जो आप दे रहे हैं, तो इस रास्ते को अगर मान लीजिए गांव एक्सेप्ट करना चाहता हूं, मान लीजिए, तो क्या इस रास्ते को आप पंचायत के नाम या गांव के नाम लिख के देने के लिए तैयार हैं?
उसी समय, उसी समय मैंने एसडीएम साहब के सामने ही बोला कि मैं गवर्नमेंट के नाम कर दूंगी सर, आप अभी। लेकिन इन्होंने सुना कि इसने ऐसा बोला तो इसने इनको दारू पिला के रात को हंगामा कर दिया आके।
अच्छा।
पेशी थी हमारी परसों। सर ने बोला जब ये गवर्नमेंट को देना चाहती है तो आप एक्सेप्ट क्यों नहीं कर रहे हैं?
ये किसने बोला?
सर ये वार्ड पंच शशिपाल ने बोला मैं तो यही रास्ता लूंगा, मेरा मकान गिरे तो गिर जाए, लेकिन सर मैं वही रास्ता लूंगा घर के आगे।
नहीं, एसडीएम साहब ने क्या कहा इस बात को लेकर?
उन्होंने कहा जब ये गवर्नमेंट को देना चाहते हैं तो आप क्यों नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं इस बात को?
अच्छा।
क्या इशू है हमें बताओ। तो उन्होंने इंक्वायरी करने के लिए बोला, जब रात को आए तो उन्होंने हंगामा कर दिया सर। आज मेरी फिर पेशी है तो फिर ये उल्टा इन्होंने फिर हमारे ऊपर ये कर दिया।
अच्छा, यहाँ पर मैं यहाँ पर ये बात ज़रूर लाना चाहूँगा, एसडीएम महोदय आपसे निवेदन करना चाहूँगा, आप प्रशासनिक अधिकारी हैं और एक तरफ से ब्लॉक के आप हर एक व्यक्ति के एक उम्मीद आप पे होती है।
मैं ये निवेदन करना चाहूँगा Jeevan Utsah News के माध्यम से कि अगर इस तरह का कोई भी प्रावधान किसी व्यक्ति की सुरक्षा को लेकर किया जा सकता हो, क्योंकि ये रास्ता देने के लिए तैयार हैं, और अगर आप ऐसा मानते हैं कि ये सही बात है, क्योंकि आप भी एक सामाजिक व्यक्ति हैं, अगर आप ये मानते हैं कि ये बिल्कुल सही बात है, रास्ता इधर की बजाय उधर देने में कोई आपत्ति नहीं है, तो आप इसके ऊपर तुरंत त्वरित कोई ऐसा संज्ञान जरूर लें ताकि इनकी प्राइवेसी को आप यहाँ पर पुलिस प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन के साथ में कुछ इस तरह से बनाएं ताकि इस गांव का जो डिस्प्यूट है वो खत्म हो। क्योंकि देखिए, हम ये भी नहीं चाहते कि गांव के लोगों के साथ इनका तकरार बढ़े, क्योंकि गांव में सब परिवार के लोग हैं, एक दूसरे के साथ सबका मिला हुआ बर्ताव रहता है, आज नहीं तो कल एक दूसरे के सुख दुख में सबको साथ चलना पड़ता है। तो आप कोई ना कोई ज़रूर, मैं निवेदन करूंगा, ऐसा फैसला करें कि इनको भी राहत मिले, गांव के लोगों की जो समस्या जो रास्ते को लेकर चल रही है, क्योंकि जैसे ये देखिए गांव के लिए रास्ता जा रहा है, और मैं भी इस बिल, बिल्कुल इस पक्ष में नहीं हूं कि ये रास्ते किसी तरह से रोके जाएं, लेकिन जब ये पार्टी खुद ये कहती है कि हम अपने घर में से, जैसे इनके घर में से ये रास्ता जा रहा है यहाँ से, ये इस रास्ते को यहाँ से अगर बंद कर के अगर रास्ता इधर से बाहर से देना चाहते हैं तो कोई आपत्ति इसमें नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आज के समय में हर व्यक्ति को अपनी प्राइवेसी का अधिकार है। इनका भी आगे परिवार है, बच्चे हैं, इनकी भी आगे बहू हैं, इनके भी सारा समाज आता है। तो अगर इनकी प्राइवेसी का ये प्रोटेक्शन कर रहे हैं तो ये अपराध नहीं है कोई। और लोगों को जब रास्ता मिल रहा है, क्योंकि या तो ये रास्ता रोक रहे होते तो बात समझ में आती, जब ये रास्ता नहीं रोक रहे हैं, बाकायदा रास्ता बना के बाहर से दे रहे हैं, तो इसको लेकर आप ज़रूर संज्ञान लें। और अ, अगर कहीं कोई व्यक्ति इस तरह की गलत चीज़ करता है या इस तरह की जो अटैक यहाँ पर होते हैं, ये जो लड़ाइयाँ हो रही हैं, अगर उनको रोका जा सकता हो तो ये बहुत ही एक अच्छा आपका निर्णय होगा। मैं यहाँ पर और मैडम आपसे सवाल पूछना चाहूँगा। अभी जैसे ये सारे सवाल हमने रखे आपके बीच में, आप रास्ते की भी बात कर रहे हैं, सरकार को भी आप देने की बात कर रहे हैं, लड़ाई जो है वो किस आधार पर होती है यहाँ पर, किस तरह से होती है?
सर दारू पी के रात को, जैसे इसके दोस्त हैं सर गिने चुने, वो रात को ठेके पी के आते हैं, मुझे परेशान करते हैं, क्योंकि मेरे हस्बैंड ऑन द ड्यूटी हैं, मैं अकेली हूँ, मेरी सास बुजुर्ग है, ससुर जी एक्सपायर हो गए हैं, बेटे दो हैं, इनको पढ़ने नहीं दिया जाता। बोलता है मैं इनको बर्बाद करके छोड़ूंगा, तेरे को रहने नहीं दूँ। सर जीत दे इसकी कि मैं तेरे को यहाँ रहने नहीं दूँ, रास्ता मैं यहीं से लूँगा। जबकि एसडीएम साहब ने बोला आपने दोनों रास्ते खाए तो फिर आप इन्हें क्यों नहीं करने दे रहे? सर मैंने तो वही लेना है, मेरा मकान गिर जाए तो गिर जाए, ये वार्ड पंच शशिपाल का कहना है, एसडीएम के साहब, मैं भी वहीं खड़ी थी।
अच्छा।
तब उसके बाद कार्रवाई के लिए बोला तो इसने रात को गुंडे ला के ये पूरा गिरा दिया, हम हम पे अटैक किया, मेरे बच्चों पे अटैक किया, दराट लेके आए, कुहाड़ी लेके आए। सर मुझे कुछ होता है तो कौन जिम्मेवार है, मुझे प्राइवेसी कौन दिलवाएगा सर?
नहीं, यहाँ पर जैसे शशिपाल ये कह रहे हैं कि मैं रात को नहीं था यहाँ पर।
था सर, वीडियो में दिखाएंगे सर, उसने ऐसे कवर किया मुंह, उसका चाचा विद्यासागर गैंती लेके खुदाई, जब हम आए तो पत्थरों से हमें मारा गया, मेरी सास यहाँ गिरा दी, मैं वहाँ गिरी हुई, वीडियो में आप खुद देखेंगे।
अच्छा।
तो सर आप बताइए, ये वार्ड पंच है, इसने गांव वालों को रुको भाई क्या कर रहे हो आप, गलत काम कर रहे हैं, उसका फर्ज नहीं बनता ये बोलना। उल्टा वो तो दारू पी के उनको सारा करो करो, मेरी चलती है समाज में, विभाग में, हर जगह चलती है, तेरी कोई नहीं सुनेगा।
अच्छा।
तो सर मैंने इसलिए आपकी हेल्प ली।
ठीक।
यहाँ पर देखिए, एक बड़ी बात मैं सामने रखना चाहूँगा कि कोई भी व्यक्ति, चाहे वो किसी भी स्तर पर, किसी भी पद पर, किसी भी जगह पर हो, अगर वो संविधान का अर्थ नहीं समझता है तो ये उसकी गलती है। इस समाज में किसी की भी नहीं चलती है। इस समाज में अगर चलती है तो आपके एक व्यक्तित्व की चलती है। एक अच्छा व्यक्तित्व रखते हुए जब आप फैसले करेंगे और आप अपने ईगो को छोड़कर जब आप समाज के लिए कार्य करेंगे, तभी इन सब चीज़ों से आपको मुक्ति मिल पाएगी। और दूसरी बात, यहाँ पर जो सबसे बड़ी बात देखने में आती है कि लड़ाई करने से क्या समाधान पूरा हो जाता है। कानून अगर अगर ये गलत हैं तो आप कानूनन सहारा ले सकते हैं, आप कानूनन अपने अधिकारों के लिए लड़ सकते हैं। लेकिन मेरी अब यहाँ पर जैसे शशिपाल से बात हुई तो उनका कहना है कि मेरे ये दुश्मन नहीं है, मेरे परिवार के हैं, मेरी कोई लड़ाई नहीं है, इनकी अपनी अपनी बातें थी। लेकिन उन बातों के और इन बातों बीच में कोई भी तालमेल नहीं हो रहा है। मेरी बात हुई प्रधान, यहाँ के जो प्रधान है उनसे, उन्होंने ये कहा कि यहाँ पर अगर मैं व्यक्तिगत रूप से देखता हूँ एक प्रतिनिधि होने के रूप में, तो उनका ये वर्जन है कि हाँ, ये रास्ता अगर इधर की बजाय बाहर से बन जाए तो कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। पर क्योंकि गांव के लोगों को आपत्ति है तो ये क्यों है, इसका क्या आधार है, ये एक बड़ा बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। उपायुक्त महोदय, एसडीएम महोदय और मैं जितने भी प्रतिनिधि हैं उनके सामने ये बात रखना चाहूँगा कि आप इंटरप्ट होकर इस तरह की समस्याओं को एक प्रायोरिटी से सुलझाएं, क्योंकि ये लड़ाइयाँ छोटी-छोटी कल को बड़ा कारण बन जाती हैं और उन बड़े कारणों में लोग फिर कोर्ट में उलझते रहते हैं, परिवारों को नुकसान हो जाता है और ये नुकसान कहीं ना कहीं हमारे समाज के लिए एक नेगेटिव मैसेज क्रिएट करता है। तो Jeevan Utsah News की इस खबर में आप सब लोग बने रहे और आप भी इसमें कमेंट करिए, आप इसमें अपनी राय रखिए कि क्या ये जो पार्टी ने, पब्लिक क्योंकि सबसे बड़ी जज है, पब्लिक जो जानती है, पब्लिक जो देखती है, वो वो अपने आप में एक बड़ी बात है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इनका पक्ष लीजिए, उनका पक्ष लीजिए, या उनके विपक्ष में जाइए और इनके पक्ष में जाइए, मेरा ये कहना नहीं है। मेरा कहना है कि मैंने बहुत ही ईमानदारी से, कर्तव्यनिष्ठता से इस खबर को आपके बीच में रखा है और सामाजिक मुद्दे के रूप में रखा है। मेरा कोई इनसे पक्ष नहीं है और उनसे कोई विपक्ष नहीं है। मैं ये समझना चाहता हूं पब्लिक के माध्यम से कि अगर ये रास्ता इधर की बजाय, ये रास्ता जबकि यहां से तीन ही फुट है और वहां से करीब छह फीट का रास्ता है, अगर वो यहाँ की बजाय वहां रास्ता दे देते हैं और वो सरकार के नाम, जिसके नाम चाहे उस रास्ता करके देना चाहते हैं, कभी वो उसके ऊपर क्लेम नहीं करें, तो क्या ये लोग गलत हैं? क्या इनके साथ जो मारपीट या इस तरह का जो ये किया जा रहा है, क्या ये किया जाना जायज़ है या नाजायज़ है? आप इस प्रश्न के साथ में हमारे साथ बने रहिए, कमेंट कीजिए, खबर को शेयर कीजिए। और आप भी सामाजिक व्यक्ति हैं, समाज के लिए अगर आपका कहीं अधिकार बनता है या समाज के लिए आपकी सोच कहीं बनती है तो उसको आप उजागर कीजिए, सामने लाइए, तभी हमारा समाज आगे बढ़ सकता है। अन्यथा केवल Jeevan Utsah News या पुलिस प्रशासन या एडमिनिस्ट्रेशन अकेला कभी भी किसी मुद्दे को नहीं सुलझा सकता। हम सबको मिलकर एक ऐसे समाज का निर्माण करना होगा जिस समाज में एक आपस की सहभागिता हो, हमारे बच्चों को, हमारे परिवारों को ऐसे संस्कार मिलें जिन संस्कारों की वजह से हमारा समाज, हमारा प्रदेश आगे बढ़ सके, ना कि हम झगड़ों में उलझकर एक दूसरे को नीचा दिखाकर समाज में आगे बढ़ें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोगों का। इसी तरह से बने रहे हमारे साथ में। Jeevan Utsah News हमेशा प्रयास करता है कि आपके मुद्दों को सरकार, प्रशासन, अधिकारियों तक सही तरीके से, सही ईमानदारी, ईमानदार एक वे में पहुंचाया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोगों का।